Welcome to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है लॉन्गेस्ट Palindromic Subsequence, एक leetcode का Medium लेवल का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास में एक String होगी एस करके, ठीक है। इसमें से हमको बताना है कि हमारे पास जो Longest Palindromic Subsequence क्या हो सकती है, उसकी लेंथ क्या हो सकती है, लेंथ को बताना है, ठीक है। तो लाइक इन्होंने हमारे लिए जो सब सीक्वेंस बता रखा है कि हम सब सीक्वेंस को कैसे बना सकते हैं, इसके लिए इन्होंने कहा है कि हमारे पास ऑप्शंस हो सकता है कि लाइक हमको पहले तो ऑर्डर मेंटेन करके चलना है जो String का है, ठीक है। दूसरी चीज़ हमारे पास ये होगी कि हमारे पास जो भी कैरेक्टर्स आ रहे हैं, क्या हम चाहें तो उसको डिलीट भी कर सकते हैं या उसको रख भी सकते हैं, ठीक है। तो लाइक अगर अपन इसके एग्जाम्पल को देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास ये फर्स्ट एग्जाम्पल गिवन है, ठीक है। तो लाइक इसमें हमारे पास जो कैरेक्टर्स हैं वो दिए हुए हैं B B B A B करके, ठीक है। तो अगर अपन इस बी से देखते हैं कि मेरे पास जो सबसे बड़ी लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस हो सकती है वो क्या हो सकती है कि जिसके अंदर मेरे पास ये सारे के सारे कैरेक्टर्स आए, ठीक है। तो लाइक क्या बन सकती है सब सीक्वेंस, मेरे पास बन सकती है B double B triple B, ठीक है। फिर उसके बाद मेरे पास ए आ जाएगा, ट्रिपल बी में मैंने क्या कर दिया, ए को ऐड कर दिया, ठीक है। फिर मेरे पास क्या हो सकता है, B B B A B, ठीक है। तो जिसके अंदर मेरे पास सबसे बड़ी सब सीक्वेंस पॉसिबली वो क्या हो सकती है, वो ये हो सकती है। क्या ये मेरे पास पैलिंड्रोम है? नहीं है, तो मीन्स मैं इसको तो कंसिडर नहीं कर सकता हूँ। तो हमको क्वेश्चन में क्या रखा है कि हम चाहें तो किसी कैरेक्टर को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो लाइक हमारे पास ऑप्शन हो सकता है कि हम इस बी को रखें या नहीं रखें, इस बी को रखें या नहीं रखें, इस बी को रखें या नहीं रखें, इस ए को रखें या नहीं रखें, इस बी को रखें या नहीं रखें, ऐसे करके ऑप्शंस हो सकते हैं। तो लाइक अगर अपन इसमें से इस वाली String में से अगर इस ए को हटाते हैं तो मेरी String क्या बन जाएगी, कुछ इस टाइप की मेरे पास जो सब सीक्वेंस होगी वो हो जाएगी बी बी करके, ठीक है। तो लाइक मेरे पास ये एक पैलिंड्रोम सब सीक्वेंस होगी जो सबसे बड़ी होगी, लाइक इन्होंने आंसर में बता रखा है। अगर हम इसको ऐसे देखते हैं कि लाइक मेरे पास जो ये सब String है इससे मैं कितनी सब सीक्वेंस फाइंड आउट कर सकता हूँ, मेरे पास कैरेक्टर कितने हैं इसके अंदर, फाइव कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। और मेरे पास जो ऑप्शन है, क्या ऑप्शंस होगा, एक में मुझे रखना है, एक में मुझे नहीं रखना है। तो मीन्स मेरे पास टू की पावर फाइव सब String में बना सकता हूँ, मीन्स थर्टी टू सब String बनेगी जिसमें से ये वाली String मेरी पैलिंड्रोम होगी और सबसे बड़ी लेंथ होगी इस String की, ठीक है। तो लाइक अगर अपन दूसरे एग्जांपल को देखते हैं, इसमें सी बी बी डी दिया है, ठीक है, मीन्स फोर कैरेक्टर्स है हमारे पास। तो अगर हम टू की पावर फोर करते हैं तो कितना सिक्सटीन सब सीक्वेंस बनेगी, और सिक्सटीन सब सीक्वेंस को अपन चेक करेंगे कि इसमें से सबसे बड़ी सब सीक्वेंस कौन सी है जो पैलिंड्रोमिक भी है, ठीक है। तो बी बी आएगा हमारे पास, ठीक है। तो ये हमारे पास दो एग्जाम्पल थे जिनको अपन ने इसकी हेल्प से क्वेश्चन भी समझा। I hope कि आपको इसके अप्रोच क्या होने वाली है उसका भी आइडिया लग गया हो, नहीं लगा तो कोई बात नहीं, अपन उस पर बात करते हैं। तो फर्स्ट जो हमारे पास इसकी ब्रूट फोर्स अप्रोच हो सकती है, तो लाइक अभी अपन ने एग्जाम्पल में देखा क्या हमारे पास ये String है, हम इसके क्या कर लो, सब सीक्वेंस को फाइंड कर लो, ठीक है, फाइंड ऑल सब सीक्वेंस।
ठीक है, हमारे पास जो भी पॉसिबल सब सीक्वेंस होगा अपन ने उन सबको फाइंड करा। सेकेंड में अपन क्या कर सकते हैं, जो भी हमारे पास सब सीक्वेंस मिले उनको अपन क्या कर लें, चेक कर लें कि जो भी मेरे पास सब सीक्वेंस है, ठीक है, सब सीक्वेंस है, क्या ये पैलिंड्रोम है क्या नहीं है, ठीक है। और जो अगर ये पैलिंड्रोम होते हैं तो हम क्या कर लेंगे, इसकी मैक्स लेंथ निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को अपन कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। तो अगर हम इसमें देखते हैं कि हम सब सीक्वेंस को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखो हमारे पास ये String है कुछ इस टाइप की, अपन ने String ली है एग्जाम्पल में, ठीक है। तो हमारे पास दो ऑप्शन होंगे, फर्स्ट होगा हमको टैग करना है, दूसरा होगा हम स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो लाइक फर्स्ट में मैं इस बी से चालू करता हूँ क्योंकि ऑर्डर का भी अपने को ध्यान रखना है, तो मैंने इस बी को क्या किया, टैग किया, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या होता है, मैं इसको अनटैग करता हूँ, मीन्स एम्प्टी String. फिर मेरे पास नेक्स्ट बी आएगा तो बी बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास सिंगल रहेगा, मैंने इस बी को टैग नहीं करा। फिर मैं नीचे जाता हूँ, मैंने यहाँ पे देखा बी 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 करके, ठीक है, और यहाँ पे कितना रह जाएगा, डबल बी रह जाएगा। फिर मैं नीचे गया तो यहाँ पे मेरे पास ए आ गया और मैंने यहाँ पे ए को टैग नहीं किया, ठीक है, तो तीन बी ही गए। फिर यहाँ पे मैंने उस बी जो बी बी ए बी को टैग किया और इस वाले में मैंने बी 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 और ए को रखा, ठीक है। इस वाले के अंदर अब ये लो ए को तो हमने छोड़ दिया था ना इस वाले कंडीशन में, तो हमारे पास क्या बच रहा था, ये बी बच रहा था, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ बी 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 को लिखा, ठीक है, और अदरवाइज मैंने उसको छोड़ दिया, ठीक है। तो मेरे पास ये String बनी। तो लाइक ऐसे करके अपन इधर भी चेक कर लेंगे, इधर भी चेक कर लेंगे, तो इन द लास्ट जो होगी हमारे पास, यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा होगा, यहाँ पे हमको आंसर मिल रहा होगा, मीन्स कि हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगी, हमारी सब सीक्वेंस जो भी हमारे पास पॉसिबल होगी हमारी गिवन String से, ठीक है। तो हमने इस ये तो फाइंड कर लिया सब सीक्वेंस। अब इस सब सीक्वेंस को क्या करना है, हमको करना होगा चेक क्या कि ये जो सब सीक्वेंस आई है क्या ये पैलिंड्रोम, पैलिंड्रोम है क्या नहीं है। अगर ये पैलिंड्रोम सब सीक्वेंस होती है, लाइक ये पैलिंड्रोम है, ये पैलिंड्रोम है, ये हमारी पैलिंड्रोम नहीं है, ये हमारी पैलिंड्रोम नहीं है, तो मीन्स ये दोनों हमारी क्या है, पैलिंड्रोम है। तो इसमें से लाइक जो भी हमारी लाइक इसमें से जितनी पैलिंड्रोम सब सीक्वेंस बनेगी उन सबकी अपन क्या कर लेंगे कि उसकी जो मैक्सिमम लेंथ होगी, लाइक इसकी थ्री है, इसकी फोर है, और इसमें से जो मैक्सिमम लेंथ रखेगा उसको अपन क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे। लाइक इसमें फोर है तो हम फोर को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो इस एक बहुत सिंपल सी अप्रोच थी। क्या था इस अप्रोच में, हमने फाइंड किया सब सीक्वेंस को, फिर चेक कर लेंगे पैलिंड्रोम को, पैलिंड्रोम चेक करने के बाद जो मैक्सिमम होगा उसको अपन रिटर्न कर देंगे लेंथ को, ठीक है। तो ये तो एक हमारी ब्रूट फोर्स अप्रोच हो जाएगी। मीन्स अगर आप देखो इसके अंदर कि हमारी जो टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी निकलेगी, लाइक अगर आप देखते हो कि हम कर क्या रहे हैं, हमारे पास जितने कैरेक्टर्स हैं इसके अंदर, ठीक है, कैरेक्टर्स है, तो हमारे पास उनके लिए कितने दो ऑप्शन है, एक में टैग किया और एक में नॉट टैग किया, ठीक है। तो मीन्स हर कैरेक्टर के पास दो ऑप्शन है, ठीक है। कितने कैरेक्टर्स हैं हमारे पास, एन, तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी हो रही होगी टू की पावर एन। अगर हम इधर स्पेस की बात करते हैं तो लाइक हमारे पास जो पॉसिबल सब सीक्वेंस बन रही होगी, कितनी सब सीक्वेंस बन रही होगी, वो टू की पावर एन सब सीक्वेंस बन रही होगी। लाइक हमारे पास फाइव कैरेक्टर्स हैं तो टू की power five is equal to हमारे पास थर्टी टू सब सीक्वेंस आ रही होगी, ठीक है।
तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ब्रूट फोर्स अप्रोच हो जाएगी। मीन्स काफ़ी काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होगा, और अगर आप इसका सॉल्यूशन करना चाहते हो तो आई थिंक कि सॉल्यूशन क्लियर होगा कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो अब बात करते हैं अपन इसकी ऑप्टिमल अप्रोच की तरफ। तो यहाँ पर अगर अपन को करना क्या है, अपने को जो सब सीक्वेंस होगी, ठीक है, सब सीक्वेंस होगी वो क्या होनी चाहिए, हमारी पैलिंड्रोम होनी चाहिए, ठीक है। तो हम इसके अंदर ये सारी सब सीक्वेंस को चेक करें ही क्यों, क्योंकि हमको ये पता है कि हमको क्या चाहिए, मैक्सिमम लेंथ चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम लेंथ का हमको कैसे पता चलेगा, अगर मैं इसके अंदर आपको कहूँ कि आप मुझे इसके अंदर सब सीक्वेंस क्या क्या पॉसिबल सब सीक्वेंस हो सकती है, तो आप ये कर लो कि इसका first element and last element को चेक करो, बी एंड बी को। अगर ये बी एंड बी अगर इक्वल हैं तो क्या आप मुझे कह सकते हो कि जो आपकी सब सीक्वेंस होने वाली है, जो पैलिंड्रोम सब सीक्वेंस होने वाली है, उसके अंदर की जो साइज़ होगी वो कितनी हो जाएगी, टू साइज़ हो जाएगी, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, अब इसके बाद में जो बच रहा होगा, जो टू तो हो गई, अब जो इसके बाद की जो सब String बच रही होगी लाइक कुछ इस टाइप की, इस सब String को ही आपको चेक करना पड़ेगा कि ना कि ये पैलिंड्रोम है या नहीं है, ठीक है। तो इसको अगर आप फर्दर डिवाइड करते हो कि मतलब इसका फर्स्ट एंड लास्ट एलिमेंट को चेक करो, मेरे पास बी और ए क्या इक्वल इक्वल हैं, तो इसमें आपको पता चलता है नहीं है इक्वल। तो मीन्स आपका जो भी सब सीक्वेंस अब बनने की, ठीक है, जो भी इससे पॉसिबली सब सीक्वेंस हो सकती है, तो लाइक आपके पास ये ऑप्शन हो सकता है कि आप उम्मीद रखो कि मुझे फ्यूचर में कहीं जाके ए मिल जाए, ठीक है, फ्यूचर में कहीं जाके मुझे ए मिल जाए, तो वो मेरे लिए क्या कर दे, एक पैलिंड्रोम String बना दे। आपके पास ये ऑप्शन भी हो सकता है कि मेरे को पास कभी फ्यूचर में ए नहीं मिले, ठीक है, फ्यूचर में मेरे को कभी ए नहीं मिला तो मेरे पास जो सब String होगी वो पैलिंड्रोम नहीं बनेगी, ठीक है। सेम ऑप्शन आपके पास इधर भी हो सकते हैं, सेम ऑप्शन आपके पास इधर भी हो सकते हैं। मीन्स आपको नहीं पता है कि आपके पास ए आपको फ्यूचर में मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला। तो आप क्या कर सकते हो, आप क्या करते हो कि मैं पहले इस बी की बी के साइड से अगर सोचता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, इस ए को बाहर कर देता हूँ। मीन्स मेरे पास जो ये सब String इतनी थी जिसमें मैं ढूंढ रहा था, अब मैं क्या करता हूँ, इसके लिए मैं ढूंढता हूँ सिर्फ इतने पार्ट के अंदर, ठीक है। और इधर वाला जो ए बचा ये क्या करता है, बी को बाहर कर देता है, सोचता है कि मेरे को मिल ही जाएगा ए, तो ये ढूंढता है ए बी वाले पार्ट के अंदर, ठीक है। अब इन दोनों में से जो हमको मैक्सिमम लेंथ ला के देगा उसके साथ अपन चलेंगे, ठीक है। तो लाइक अगर इस सब सीक्वेंस में देखो हमारे पास स्टार्टिंग में क्या है, ए बी है और इधर भी हमारे पास बी है, ठीक है। तो मीन्स हमको क्या मिल जाएगा, हमको दो जो दो दो कैरेक्टर्स थे जो हमारी पैलिंड्रोम सब String में आ सकते हैं। तो मीन्स यहाँ से अपने को कितने मिल जाएंगे, टू मिल जाएगा। और यहाँ पे अपने को ये अभी भी हमारी सब String नहीं हो रही है, ठीक है, दोनों इक्वल नहीं है। तो मीन्स ये जो सब String है ये हमारी पैलिंड्रोम नहीं है और इसको अपन आगे की तरफ जा नहीं सकते क्योंकि हमारे पास एंडिंग पोर्शन में आ गए। तो यहाँ से अपने को कितना मिल रहा होगा, ज़ीरो मिल रहा होगा, ठीक है। तो मीन्स हमको इन दोनों में से जो मैक्स होगा वो हमारी किसका पार्ट हो जाएगा, हमारी पैलिंड्रोम का पार्ट हो जाएगा, ठीक है। Two plus two equal to कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है।
तो ये तो एक सिंपल से अपन ने एग्जाम्पल को लेके बात किया। अगर हमारे पास लाइक इस टाइप का कुछ एग्जाम्पल होता है कि बी ए बी करके एग्जाम्पल है, ठीक है। इसमें देखो हमारे पास बी एंड बी तो मैच किया, मीन्स हमारे पास टू सब सीक्वेंस हो गई। अब लास्ट में हमारे पास क्या बना है, हमारे पास सिर्फ ये सिंगल ए बचा है, ठीक है। तो ये ए भी तो हमारा सिंगल इसका पार्ट हो सकता है, तो हम क्या कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे, मीन्स टू प्लस वन, जो हमारी पॉसिबली सब लेंथ आएगी वो कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सी ये अप्रोच है जिसको अपन अपने कोड में कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अपन कर क्या रहे होंगे कि हम लाइक हमारे पास इसमें अपन बना लेंगे दो पॉइंटर्स को, ठीक है। तो लाइक मेरे पास कुछ इस सब String ले लेते हैं, अपन String लेते हैं, ठीक है। ये मेरे पास एक String हो गई, ठीक है। तो इसमें हमारा एक पॉइंटर होगा जो स्टार्ट वाले पे खड़ा होगा, दूसरा पॉइंटर होगा जो हमारे किस पे, एंड पे खड़ा होगा, मीन्स एस पे होगा, दूसरा हमारा जी पे होगा, ठीक है। अब इसके अंदर जब हमारे पास ए और बी वाली जो पोजीशन के कैरेक्टर्स है अगर इक्वल होते हैं तो अपन क्या कर देंगे, टू को ऐड करेंगे और इसके बाद की जो सब String होगी, मीन्स जो सब String होगी, ठीक है, सब String किस टाइप की होगी, मीन्स जिसमें ये वाला एस गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, मीन्स टी आर आई करके एन भी आएगा, टी I R N करके हमारी String जारी होगी, ठीक है। इसमें अपन चेक करेंगे, ठीक है। और इन केस हमारा A doesn't equal to B होता है तो उस केस में हम क्या करेंगे, एक बार में अपन इतने पार्ट को चेक करेंगे या एक पार्ट में अपन इतने पार्ट को चेक करेंगे। मीन्स एक के अंदर जो भी इसमें मैक्स होगा तो हमारी जो सब String होगी वो एक बार टी आई एन करके जारी होगी और दूसरी बार जारी होगी आर आई एन जी करके, ठीक है। तो ऐसे करके अपन चेक कर रहे होंगे, मीन्स कि हम एक बार में ए पॉइंटर को हटा देंगे पूरा का पूरा, दूसरी बार में अपन बी को हटा देंगे और जो इसमें से मैक्स आएगा उसको अपन अपने आंसर में रखेंगे, ठीक है। तो इसको अपन करने वाले हैं अपने कोड में, काफ़ी सिंपल सी अप्रोच है। तो चलिए करते हैं इसको कोड में। तो फर्स्ट में अपन यहाँ पे एक रिकर्सिव फंक्शन बना लेते हैं जो हमारे लिए जो हमारी सब String होगी उसके अंदर चेक कर रहा होगा first and last character equal है या नहीं है, ठीक है। तो लाइक अपन यहाँ पे एक प्राइवेट मेथड बनाते हैं, उसको नाम देते हैं इंट, क्योंकि रिटर्न टाइप उसका इंट होने वाला, वो रिटर्न करेगा साइज को, ठीक है। उसको नाम अपन दे देते हैं सॉल्व, वो हमारी सॉल्व कर रहा होगा हमारी प्रॉब्लम को, ठीक है। String एक पैरामीटर होगा एस, ठीक है। दूसरे पैरामीटर्स होंगे कि हमको स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट चाहिए तो आई एन टी आई बोल देते हैं जो हमारी स्टार्ट बताएगा, और आई एन टी जे हमारे एंड को बताएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखो कि अगर मेरा जो आई है अगर वो ग्रेटर देन हो जाता है जे से, मीन्स स्टार्ट और एंड पॉइंट, मतलब एंड छोटा पड़ गया स्टार्ट बड़ा हो गया, तो उस केस में अपन रिटर्न कर देंगे ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पे जो I is greater than, sorry S लिख दिया, I is greater than J, तो इट मीन्स रिटर्न कर दे भाई यहाँ से तू ज़ीरो को, ये बोलता है कर दूंगा रिटर्न। अब इसके बाद कि इफ़ जो मेरा I equal to equal to क्या हो जाता है जे, मीन्स कि दोनों सिर्फ एक सिंगल एलिमेंट बचा और सिंगल एलिमेंट जो होता है वो हमारा पैलिंड्रोम होता है, ठीक है। तो यहाँ से रिटर्न करवा देंगे अपन वन को, करवा दिया वन को, ठीक है। अगर ये दोनों केस नहीं होते तो उस केस में अपन क्या करेंगे, अपन हमारे कैरेक्टर को चेक करेंगे, ठीक है।
तो if S dot character at I, ठीक है, आई पोजीशन वाला कैरेक्टर अगर इक्वल टू इक्वल टू क्या होता है, S dot character at J पे, ठीक है, जो इस पोजीशन के अगर कैरेक्टर दोनों इक्वल होते हैं तो इट मीन्स जो मेरा पैलिंड्रोम होने वाला है उसकी साइज़ कितनी हो गई होगी इसमें दो। तो यहाँ से अपन रिटर्न कर दो टू को, कर दिया टू को रिटर्न। और बाकी की जो चीज़ बची होगी वो क्या होगी कि जो इसकी सब String है उसकी साइज़ भी तो होगी, ठीक है। तो यहाँ पे बोलो सॉल्व कर, सॉल्व को बोलो भाई तू जा मेरे लिए और कैलकुलेट कर, मीन्स String ऐसी की ऐसी जाएगी, आई वाली पोजीशन में से अपन को क्या करना है, इस वाले आई को रिमूव करना है। तो अब जो मेरा स्टार्ट होगा वो क्या हो जाएगा, प्लस वन स्टेप जंप कर जाएगा, ठीक है। जो मेरा जे होगा मीन्स जो एंड होगा वो क्या हो जाएगा, वन स्टेप कम पे आ जाएगा, ठीक है, आ गया। और अगर वो हमारे जो आई एंड जे पोजीशन के कैरेक्टर है अगर वो इक्वल नहीं होते, मीन्स कि वो एल्स पार्ट में जाते हैं, तो इस पार्ट में अपन क्या करेंगे, एक बार अपन आई को रखेंगे, एक पार्ट अपन जे को रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपन रिटर्न कर रहे होंगे मैथ डॉट मैक्स को, ठीक है। इसमें हमारा फर्स्ट जा रहा होगा क्या, सॉल्व हो रहा होगा, जिसमें String कॉमन जाएगी, ठीक है। आई को अगर अपन एज इट इज़ रखते हैं तो अपन क्या करते हैं, जे को माइनस वन करते हैं, ठीक है। एंड लाइक कोमा करके अगेन अपन कॉल कर रहे होंगे किसको, एस को। इसमें अपन आई को इंक्रीज कर देंगे, मीन्स आई वाली पोजीशन को अपन ने छोड़ा, जे वाली को कॉमन रखा, ठीक है। तो ये जो भी इसका जो कैलकुलेट करके लाएगा वो यहाँ से रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया गाइज अपना कोड। यहाँ पे अपन ने रिटर्न की स्पेलिंग को गलत लिख दिया है, ठीक है, हो गया कंप्लीट हो गया ये कोड। तो चलो यहाँ ऊपर वाले फंक्शन के पास, ठीक है, इस फंक्शन के अंदर इस मेथड को कॉल कर लो। तो सॉल्व करना है हमको, एस को भेजना है, ठीक है, आई की जगह ज़ीरो होगा और जो मेरे एस की लेंथ होगी उसमें से अपन कर देंगे यहाँ से माइनस वन और कर दो इसको रन, ठीक है, रन रन रन, और ये हो गया हमारा रन कंप्लीट, ठीक है, रन हो रहा है, ठीक है। लाइक हमने कहीं ओके ओके हमने यहाँ पे रिटर्न नहीं करवाया, तो ये भी एक सिली मिस्टेक हमने कर दी आज की, ठीक है, रिटर्न कर दिया यहाँ से, ठीक है। हमारे दोनों के सक्सेसफुल रन हुए, करो सबमिट, दे दी इसने टाइम लिमिट एक्सिट की एरर, एरर लगा दो इसमें मेमोराइजेशन को, ठीक है। तो फर्स्ट में अपन क्या कर लो, यहाँ पे साइज़ निकाल लो, लेंथ निकाल लो, I N T N is equal to S dot जो लेंथ होगी वो बनाओ एक D P, I N T two D D P बनाया, ठीक है, is equal to new int होगा एन और मेरा एन जा रहा होगा, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद अपन क्या करते हैं, इसमें पास कर देते हैं एस डॉट लेंथ, अपन ने एक ऊपर ही कैलकुलेट कर लिया, यहाँ क्यों कैलकुलेट करें, एन भेजो यहाँ पे, ठीक है, एन माइनस वन भेजना है, नहीं तो एक और एरर दे देगा, डी पी गया, ठीक है। यहाँ पे अगेन चेक करो, सॉरी पैरामीटर में पास करो पहले I N T D P को, ठीक है। अब इन केस हमारे पास जो डी पी होगा कि इफ़ जो मेरा डी पी है आई और जे वाली पोजीशन पे अगर ये डजेंट इक्वल टू क्या होता है ज़ीरो के, मीन्स इनिशियली जो हमारा डीपी होता, जो एरे होता है इंटीजर एरे, उसके अंदर ज़ीरो होता है, ठीक है। अगर वो ज़ीरो के बराबर नहीं है तो यहाँ से रिटर्न क्या करना है हमको, डी पी आई और जे को, ठीक है, यहाँ से ये रिटर्न हो जाएगा, हो गया। अब इसके बाद हमको डीपी के अंदर वैल्यू देनी है, तो जहाँ से अपन रिटर्न कर रहे हैं वहाँ पे पहले डीपी के अंदर इनिशियलाइज कराओ आई जे को, ठीक है, यहाँ से हमारा इनिशियलाइज हो गया। अब यहाँ पे जाओ, यहाँ पे लिखो डी पी आई और ये D P J equal to कर दो, ठीक है। अब यहाँ पे अगेन चला के देखो कहीं सिंटेक्स एरर तो नहीं करा है अपन ने कहीं पे, मीन्स करा तो है क्योंकि हमने अंदर वाले जो नीचे वाले फंक्शन में पास नहीं करा अपने डीपी को, तो लाइक कर देते हैं पास, काफ़ी सिंटेक्स एरर होते हैं। तो यहाँ से हमारा डीपी भेज दिया हमने। एक बार रन करते हैं अगेन, तो दोनों के सक्सेसफुल रन कर दो सबमिट। तो हमारा आज का कोड सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है, ठीक है भाई, हो गया सबमिट। अब बात करते हैं अपन इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की, क्या टाइम एंड क्या स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो रही होगी हमारे कोड की। तो लाइक अगर हम इसके अंदर देखते हैं, हमने बेसिकली यहाँ पे एक टू डी एरे बनाया है, ठीक है, डी पी करके, ठीक है, ये हमारा स्पेस ले रहा होगा। और लाइक अगर हमारा ये फंक्शन है, ठीक है, ये कॉल होगा, रिकर्सिवली कॉल होगा, ठीक है। तो लाइक अगर अपन सिंपली देखते हैं तो मेरी डीपी की साइज़ कितनी होने वाली है, डीपी की साइज़ होने वाली एन बाई एन की, मीन्स एन स्क्वायर, ठीक है। तो इस एन स्क्वायर मैट्रिक्स को अपन फिल कर रहे होंगे उतनी बार अपना रिकर्सिव चल रहा होगा ना, तो ज़्यादा इतना कॉम्प्लिकेट सोचने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे सीधा का सीधा तुम कह सकते हो कि ओ की पावर एन स्क्वायर, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी, ठीक है। हमारे पास स्टेट कितने होंगे इसके अंदर, पॉसिबली कितने बन रहे होंगे, वो बन रहे होंगे हमारे पास ओ की पावर एन स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी हो गई, ये हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी हो गई, ठीक है। तो गाइस ये था हमारा आज का सॉल्यूशन। उम्मीद है कि आपको हमारा सॉल्यूशन अच्छा लगा हो। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।